तो गाइस आज हमारे स्टूडियो के अंदर है Asus Vivobook S15 OLED जो कि Snapdragon X Elite के साथ हमें मिलता है। यहाँ पे 15 घंटे की आप लोग को जो है ना बैकअप देखने को मिल जाती है और आप लोग को इनसेन क्वालिटी की डिस्प्ले मिलती है और क्या ही मजेदार पावरफुल परफॉर्मेंस है। नया सीपीयू है, नया आप लोग को स्नैपड्रैगन की तरफ से जो प्रोसेसर है, क्या ये पावरफुल है, ये मैं जो है ना लास्ट 2.5 मंथ से यूज कर रहा हूँ एंड इसका फुल परफॉर्मेंस आपको मैं डायरेक्टली कह सकता हूँ। और देखो यार यहाँ पे जो अच्छा है जो बुरा है वो डायरेक्टली आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूं। तो चलिए जल्दी जल्दी केक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं Fresh Tech Updates. तो देखो यार एक चीज करो, टेलीग्राम हैंडल जाके ज्वाइन करो, at the rate fresh updates मेरा हैंडल है और वहां पे जाके आप लोग को अमेजिंग डील्स वगैरह रोज देखने को मिल जाते हैं, वो जरूर देखना। अगर लैपटॉप खरीदने की प्लानिंग कर रहे हो और आपके पास नहीं है क्रेडिट कार्ड तो क्रेडिट कार्ड जरूर अप्लाई करो जो कि लाइफ टाइम फ्री आता है और वो अगर आप लोग अप्लाई करते हो तो वहां पे आपको बेहतरीन डिस्काउंट देखने को मिलता है। वो सारे जो लिंक्स है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, वहां पे जाके आप जो है ना life time free credit card को अप्लाई जरूर करना, ठीक है। तो कैसे चलिए जल्दी जल्दी बॉक्स को खोलते हैं। तो बॉक्स खोलते ही देखो यार यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं, पेपर वर्क है और ये रहा अडाप्टर 90 वाट की टाइप सी की asus की तरफ से अडाप्टर आप लोगों को मिल जाती है और यहाँ पे एक पावर कॉर्ड है। तो गाइस ये रहा लैपटॉप मेरे हाथ में है और यहाँ पे ये जो कंप्लीट बॉडी है, फुल मेटल बॉडी हमें यहाँ पे मिल जाता है, काफी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी है। फ्रंट साइड में Asus VivoBook का यहाँ पे लोगो एमरोस्ट है, मिनिमलिस्टिक लोगो है और बहुत ही स्लिम डिजाइन के साथ ही आता है। अगर वेट की बात करें 1.43 केजी के आसपास वेट है, अप्रॉक्स 1.45 आप पकड़ के चल सकते हो। और साइड का जो डिजाइन है बहुत ही ज्यादा स्लिम और जो एक हाथ में आप इजीली इसको कैरी कर सकते हो, बिल्कुल ही लाइट वेट मशीन है। और 15 इंच फॉन्ट फैक्टर में ये काफी इंप्रेसिव डिजाइन भी हमें देता है। पीछे के साइड में हमें यहाँ पे एयर आउटलेट का वेंट मिलता है और यहाँ पे एयर इनटेक के लिए आप लोग को नीचे के साइड में भी अच्छी खासी जो है यहाँ पे वेंट्स दी गई है और यहाँ पे रबर ग्रिप्स आप लोग को चार देखने को मिल जाती है और बॉटम फायरिंग दो स्पीकर्स पीछे के साइड में है। और अगर हम लोग इसकी अगर बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं, फर्स्ट टॉप लीड देखो यार फुल्ली मेटलिक बिल्ड है तो कोई भी टेंशन यहाँ पे नहीं है। अगर वन हैंड टेस्ट की बात करें तो एक उंगली में आप इसको आसानी से उठा सकते हो और ये दोस्तों यहाँ पे काफी इंप्रेसिव बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। यहाँ पे अर्गो लिफ्ट के साथ ही आता है। तो देखो ये वाला लैपटॉप जो है आप इसको 180 डिग्री तक फ्लैट जो है यहाँ पे डायरेक्टली इसको टिल्ट कर सकते हो। और यहाँ पे देखो बड़े साइज का डिस्प्ले है, अलॉन्ग विद it 180 degree तक आप कहीं पे किसी भी एंगल पे रख के इसको यूज करना चाहते हो तो बिंदास आप कर पाओगे। तो ये चीज बढ़िया है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे जो हिंज है, हिंज की क्वालिटी भी मुझे बहुत बढ़िया लगी। और अंदर के साइड में फुल साइज कीबोर्ड का लेआउट है और यहाँ पे आपको टच पैड मिलता है। टच पैड के अंदर बहुत ज्यादा बढ़िया गेस्चर है, ग्लास ट्रैक पैड आप लोग को यहाँ पे मिलता है और साइड में यहाँ पे वीवो की ब्रांडिंग है। इस साइड में जो है snapdragon x elite का प्रोसेसर है तो उसका आप लोग को यहाँ पे जो स्टिकर मिलेगा। नीचे जो है ऑफिस का लोगो है, मतलब यहाँ पे ऑफिस इनबिल्ट आप लोग को मिल जाता है। और यहाँ पे Asus VivoBook S का आप लोग को यहाँ पे बीच में लोगो है। बाकी ऊपर के साइड में प्राइवेसी शटर आप लोग को मिलेगा और आईआर सेंसर भी यहाँ पे मौजूद है। मतलब यहाँ पे विंडोज हेलो का सपोर्ट मिलता है, कोई भी फिंगरप्रिंट सेंसर इसके अंदर नहीं है। तो अगर सिक्योरिटी फीचर में यूज करना चाहते हो तो विंडोज लॉगिन के लिए आप विंडोज हेलो का इस्तेमाल कर पाओगे इस लैपटॉप के साथ। तो अभी अगर स्क्रीन वोबलिंग की बात करें तो देखो यार यहाँ पे ये स्क्रीन जो है किसी भी एंगल पे रख दो, ये जो है ना बिल्कुल ही जो है ना मूव नहीं करता। तो ये चीज अगर हम लोग यहाँ पे स्पीड टाइप भी करते हैं ना तो आपको यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं आएगा, ये डायरेक्टली जो है उतना वाइब्रेट वगैरह भी नहीं करता है। तो ये चीज काफी बढ़िया है। तो गाइस इस वाले लैपटॉप के स्पेसिफिकेशन की बात करें, ये दोस्तों आर्म बेस्ड सीपीयू के साथ है, जो कि क्वालकॉम की तरफ से फर्स्ट ऐसी सीपीयू है जो कि यहाँ पे snapdragon x elite use किया गया है। और मॉडल नंबर की बात करें X one E seven eight one hundred इसका मॉडल नंबर है और ये क्वालकॉम की तरफ से ओरियन सीपीयू है। ओके, और यहाँ पे 12 कोर 12 थ्रेड्स आप लोग को मिल जाएगी और इसके अंदर इंटीग्रेटेड एड्रेनो की जीपीयू आप लोग को मिलती है। और यहाँ पे आपको जो न्यूरल प्रोसेसर मिलता है वो है क्वालकॉम की तरफ से हेक्सागोन एनपीयू, जो कि अप टू 45 टॉप्स तक जो है ना एआई टास्क वगैरह अगर आप लोग करते हो तो उस पर बहुत फास्टर परफॉर्मेंस वो देगा। ठीक है, तो ये रहा यहाँ पे सीपीयू। और ये जो सीपीयू है ये नॉर्मल सीपीयू नहीं जैसे कि इंटेल और एएमडी से हमें देखने को मिलता है, ये है एक आर्म बेस्ड सीपीयू जो कि एप्पल की M1 series, M2 series में आप लोग M series में जो आप लोगों को देखने को मिलता है आर्म बेस्ड, तो यहाँ पे भी आर्म बेस्ड है बट ये विंडोज के लिए बिल्ड है। ठीक है, और यहाँ पे जितने भी सॉफ्टवेयर्स है देखो यार वो नेटिव सपोर्ट के साथ अभी नहीं निकला है, बट जो एप्लीकेशन है उसको रन करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट की अभी ट्रांसलेशन लेयर का इस्तेमाल करते हैं जिसका नाम है प्रिज्म। उसके थ्रू जो है ना ये सारा जो है ना पुराने एप्लीकेशन जो है उसको रन कर पाता है ऑन द विंडोज 11 मशीन. ठीक है, आर्म बेस्ड जो है ना डेडिकेटेड सॉफ्टवेयर धीरे धीरे मार्केट के अंदर आएगी। देखो यार जब M1 पहले निकला था तब भी जो है ना सॉफ्टवेयर रिलेटेड इश्यूज था, वो बाद में सॉल्व हुआ था और यहाँ पे भी वो चीज सॉल्व कर दिया जाएगा। अभी नेक्स्ट बात करते हैं अब रैम की। तो रैम देखो मेरे वाले मॉडल के अंदर ये सोलह जीबी वाला वेरिएंट है, यहाँ पे 8448 मेगा ट्रांसफर पर सेकंड स्पीड है। तो स्पीड के मामले में नो इश्यूज, आप लोग को जो है सुपर फास्ट परफॉर्मेंस यहाँ पे देगा। और एसएसडी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे हमें जो वन टीबी की एसएसडी मिलती है और कैपेसिटी यहाँ पे नाइन फिफ्टी फोर जीबी दिखाता है। और यहाँ पर जो है ना आपको जेन फोर एसएसडी देखने को मिलता है, काफी हाई स्पीड आप लोग को एसएसडी प्रोवाइड करवा दिया गया है। नेक्स्ट वाईफाई की बात करते हैं, वाईफाई देखो यार यहाँ पे क्वालकॉम की fast comet seven eight double zero WiFi मिल रहा है, जो कि यहाँ पे आपको डुअल बैंड सिमुलेशन प्रोवाइड करता है, डीबीएस नेटवर्क अडाप्टर है, जो कि आपको कोई भी टेंशन नहीं देगा अगर आप लोग वायरलेस कनेक्टिविटी करना चाहते हो तो नो इश्यूज इन दैट। तो गाइस अगर डिस्प्ले की बात करते हैं, डिस्प्ले काफी इंटरेस्टिंग है। थ्री के आप लोग को OLED पैनल मिलता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ ये आता है और काफी ब्राइट एंड वाइब्रेंट डिस्प्ले आपको मिलता है।
और यहाँ पर जो पीक ब्राइटनेस है 600 निट्स की एचडीआर पीक ब्राइटनेस आप लोग को मिलती है, hundred percent D C I colour gamut है, तो आप लोग को प्रॉपर यहाँ पे जो है ना एकदम कलर एक्यूरेट सारी चीजें देखने को मिलेगी। तो ये चीज बढ़िया है। कंटेंट कंज्यूम करना चाहते हो तो आपके लिए शानदार है। अगर आप लोग कुछ भी कलर एक्यूरेट काम भी करते हो तो ये आपको निराश नहीं करेगा। एक चीज है ये दोस्तों जो है ना आपको अलग अलग एंगल्स तो दे देता है, बट ये आप लोग देख पा रहे हो रिफ्लेक्शन आता है, तो ये एंटी ग्लेयर पैनल नहीं है, क्योंकि OLED पैनल एंटी ग्लेयर नहीं होता। ये asus की तरफ से लूमिया OLED है इसके अंदर, इसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना के रखा है, कौन सा आईपीएस पैनल लेना है, कौन सा जो है एमोलेड पैनल लेना है या फिर OLED पैनल लेना है, कौन सा आपके लिए बेस्ट होगा, वो चीज़ मैंने जो है ना वीडियो के अंदर कवर अप किया, वो जाके आप एक बार चेकआउट कर सकते हो। बट ये जो डिस्प्ले है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का डिस्प्ले है, अगर आप लोग कंटेंट कंज्यूम करते हो तो आपको कोई भी टेंशन नहीं आएगा। और ये एचडीआर सपोर्ट करता है, 180 डिग्री हिंज के साथ है। और यहाँ पे जो है ना अगर आप लोग गेम्स वगैरह भी खेलते हो तो 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट के साथ ये आ जाता है, तो उस पर भी आपको कोई भी टेंशन नहीं आएगा। कीबोर्ड की बात करें तो देखो कीबोर्ड फुल साइज कीबोर्ड आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है, यहाँ पे नम पैड इंक्लूडेड है और ये बैकलिट कीबोर्ड है, तो आपको कोई भी टेंशन नहीं आएगा कि यहाँ पे आप लोग को जो है ना विजिबिलिटी इश्यूज वगैरह आएगा। तो यहाँ पे कलर वगैरह चेंज करना चाहते हो तो आरजीबी बैकलिट कीबोर्ड है, तो वो आप डायनेमिक लाइटिंग के थ्रू ईजिली कर सकते हो, उस पर कोई भी आपको दिक्कत नहीं आएगा। कोई भी इफेक्ट आप लोगों को लगाना है लगा सकते हो। हाँ, पर की आरजीबी यहाँ पे नहीं मिलता, तो ये चीज़ ध्यान रखना। और यहाँ पे अगर मैं बात कर रहा हूँ टाइपिंग एक्सपीरियंस की, तो टाइपिंग एक्सपीरियंस बढ़िया लगा मुझे, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग टाइप करते हो, चिकलेट कीबोर्ड है तो asus की टाइपिंग एक्सपीरियंस तो अच्छी है। बट एक कंप्लेन है कि यहाँ पे जो एरो कीज है बहुत ज़्यादा कंजस्टेड है, बहुत छोटे साइज में है, ये थोड़ा बड़ा होता तो ज़्यादा कंफर्टेबल रहता। और यहाँ पे डेडिकेटेड को पायलट का बटन मिल जाता है, क्योंकि ये को पायलट प्लस पीसी है, तो यहाँ पे को पायलट प्लस का जितने भी फीचर अपकमिंग आपको देखने को मिलेगी वो इसके अंदर मिल जाएगा आपको, तो उसके लिए आपको टेंशन नहीं लेना है। ओके, तो गाइस नेक्स्ट बात करें ट्रैक पैड की, तो ट्रैक पैड एकदम बड़े साइज का ट्रैक पैड मिलता है, स्मूथ ग्लास ट्रैक पैड है। तो यहाँ पे बहुत सारी स्वाइप फीचर्स है, जैसे कि आप लेफ्ट साइड में अगर इसको स्वाइप करते हो अप टू डाउन तो वॉल्यूम को नीचे कर सकते हो, नीचे से ऊपर जाते हो तो अप डाउन आप इजीली कर पाओगे। देन अगर आप लोग राइट साइड में करते हो तो वहां से आप लोग ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो स्वाइप अप स्वाइप डाउन करने पर। और ऊपर का जो बार है वो अगर स्वाइप करते हो, जैसे कि यहाँ पे आप दिखाई दे रहा है, ये जो है ना आप वीडियो को जो है ना स्वाइप यहाँ पे कर सकते हो इजीली। जैसे कि मैंने यहाँ पे स्वाइप किया, आप देख पा रहे हो, तो डायरेक्टली आप जो है यहाँ पे फॉरवर्ड करना है बैकवर्ड करना है तो स्वाइप से भी आप कर सकते हो, तो ये चीज़ बढ़िया। और नॉर्मल जो विंडोज की गेस्चर्स होते हैं, triple tap, fourth finger tap, वो सारी चीज़ें जो फ्लॉलेसली आप कर पाओगे। तो ट्रैक पैड मुझे बहुत बढ़िया लगा, क्वालिटी एकदम टॉप नॉच है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं पोर्ट्स पे, तो पोर्ट्स की बात करें तो लेफ्ट साइड में हमें HDMI 2.1 का फर्स्ट पोर्ट मिलता है, देन दो USB C 4.0 का पोर्ट मिलता है जो कि 40 GB पर सेकेंड आप लोग को यहाँ पे जो है ना स्पीड देगा। और जो है यहाँ पे डीपी ऑल्ट मोड आप लोग को मिलता है जो कि आप लोग को 1.4 जो है डिस्प्ले पोर्ट भी ये सपोर्ट कर देता है। और यहाँ पे माइक्रो एसडी कार्ड रीडर का स्लॉट है, 3.5 mm की एक ऑडियो जैक भी हमें मिल जाती है। और राइट साइड की बात करें, यहाँ पे दो यूएसबी टाइप ए का पोर्ट मिलता है 3.2 जेन 1 की, जहां पे 5 जीबीपीएस की डेटा ट्रांसफर स्पीड ये सपोर्ट करता है। नेक्स्ट अगर कनेक्टिविटी की बात करें, मैंने बताई दिया आप लोग को ब्लूटूथ 5.3 आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे वाईफाई 7 का सपोर्ट है।
और यहाँ पे वेबकैम की बात करें तो वेबकैम में देखो यार, यहाँ पे शटर बटन आप लोग को मिल जाता है। फर्स्ट चीज तो प्राइवेसी के रिगार्डिंग बहुत बढ़िया है, ten eighty P thirty F P S का वेबकैम में मिलता है और बहुत सारी ए आई फीचर्स इसके अंदर एम्बेडेड है। एक सैंपल है, आप खुद देख लीजिए, आपको अंदाजा लग जाएगा।
तो गाइस ये वाला जो सैंपल आप लोग देख पा रहे हो डायरेक्टली रिकॉर्ड हो रहा है using the Asus Vivobook S15 Snapdragon edition. और यहाँ पर जो भी आप लोग एफेक्ट्स वगैरह देखोगे ये सारे एफेक्ट्स जो है आपको इसके वेबकैम के अंदर मिल जाएंगे। टेन एटी पी का वेबकैम है और आपको काफी क्रिस्टल क्लियर आप लोगों को क्वालिटी यहाँ पे प्रोड्यूस करके देता है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एफेक्ट्स की तो बहुत सारे एफेक्ट्स है जो आप लोग यहाँ पे लगा सकते हो। ऑटो फ्रेमिंग कह लीजिए, portrait light, eye contact, standard blur mode या फिर पोर्ट्रेट ब्लर आपको करना है। और क्रिएटिव फिल्टर्स बहुत सारी है, जैसे कि वाटर कलर, कलर है, देन एनिमेटेड अगर आप लोग कुछ ऐसा करना है तो ये भी आप लोग एनिमेशन में, अ, कर सकते हो। तो यहाँ पे कार्टून इफेक्ट वगैरह मिलती है, इलास्ट्रेटेड इफेक्ट वगैरह मिलते हैं, नहीं चाहिए उसको ऑफ भी कर सकते हो। तो बहुत सारी ए आई इफेक्ट्स है और बहुत सारी अपडेट होगी इन फर्दर अपडेट्स, तो उसके लिए आपको वेट करना है। बट यहाँ पे ऑडियो कैसा आ रहा है आपको अंदाजा उससे लग गया होगा कि इसका माइक कैसा परफॉर्म कर रहा है। फैन यहाँ पे चल रहा है एंड साउंड आपको अच्छा आ रहा होगा।
और विंडोज़ हेलो का यहाँ पे सपोर्ट है, तो अगर आप लोग लॉग इन करना चाहते हो विथ विंडोज़ तो आप फेशियल रिकॉग्निशन से इसको जो है ऑन कर सकते हो। और एआई फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे कीबोर्ड रिलेटेड बहुत सारे फीचर्स है, जैसे कि अगर आप लोग इसको ऑन करते हो तो ऑटोमेटिकली जब भी आप लोग इससे दूर जाते हो तो इसका बैकलाइट ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाता है और इसके सामने आते हो वो ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। इससे होता क्या है कि जो है ना इसका पावर कंजम्पशन और ज़्यादा बढ़ जाता है। और एक फीचर है, आप अगर सामने हो तो आईआर सेंसर जो है इसकी, ये आपको डिटेक्ट करेगा कि आप सामने हो, तब ये ऑन रहेगा, या फिर डायरेक्टली ये जो है ना डिस्प्ले को बंद कर देता है या फिर लॉक मोड में चला जाता है। तो ये सिस्टम भी आप जो है ना अगर चाहे तो ऑफ भी कर सकते हो, ऑन करना है ऑन भी रख सकते हो। तो ये एआई फीचर्स इसके अंदर एम्बेडेड है जो इसको और ज़्यादा टॉप नॉच बनाता है। नेक्स्ट बात करते हैं और सॉफ्टवेयर क्या क्या है इसके अंदर। देखो एम एस ऑफिस इनबिल्ट आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है और यहाँ पे कोई भी टेंशन नहीं है रिगार्डिंग दैट. और यहाँ पे को क्रिएटर नाम का एक एप्लीकेशन है जिसकी मदद से आप यहाँ पे को क्रिएट कर सकते हो। कुछ भी अगर आप एआई टास्क इसको बोलते हो डायरेक्टली जो है ना वो इमेज के फॉर्म में आपको वो क्रिएट करके दे सकता है। तो ये फीचर एम्बेडेड इसके अंदर ही है, तो ये फीचर का इस्तेमाल करना चाहते हो तो वो भी आप कर पाओगे। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे एक डेडिकेटेड को पायलट का बटन जो इससे आप एआई टास्क वगैरह जो भी पूछना चाहते हो वो आप पूछ सकते हो। और जितने भी AI features Copilot plus PC के अंदर आगे आने वाली है वो विद अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, तो उस पर कोई भी टेंशन नहीं है। उसके बाद यहाँ पे माई asus की एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है जो कि बेसिक सारे जो माई asus के एप्लीकेशन के अंदर देखने को मिलती है, जैसे कि आपको ब्राइटनेस कंट्रोल करना है, साउंड कंट्रोल करना है या फिर अपडेट्स वगैरह चेक करना है, आपको कुछ भी battery related battery care mode check करना है, तो सारे टास्क आपको यहाँ पे मिलेगी। जैसे कि एआई फीचर्स बहुत सारी कैमरा की होती है, साउंड की होती है, वो मैनेज करने के लिए आप माई asus का एप्लीकेशन यहाँ पे यूज कर सकते हो। बहुत ईजी है, आप एक बार खोलोगे तो आपको पता लग जाएगा। अभी बात करते हैं मेन बैटरी की, तो बैटरी देखो इसके अंदर आपको 70 वाट आवर की बैटरी मिल जाती है, ठीक है। और ये क्लेम करता है लगभग 15 आवर्स तक के बैकअप। और मैंने जो टेस्ट किया यहाँ पे नॉर्मल यूसेज के अंदर अगर आप यहाँ पे जो है डिस्प्ले को 50% में रखते हो और यहाँ पे जो रिफ्रेश रेट है वो आप घटा देते हो। जैसे कि मैंने रिफ्रेश रेट नहीं घटाया था, 120 हर्ट्ज पे चलाया तो लगभग 10 घंटे प्लस ये आसानी से चल गया था। मिक्स यूसेज था, नॉर्मल भी था, कभी कभार मैंने यहाँ पे कुछ जो ना वीडियोस देख लिया या फिर गाने सुन लिया, तो उस तरीके से ये जो है ना काफ़ी इंप्रेसिव है। अगर इसको आप लोग घटा के सिक्सटी हर्ट्ज पे यूज़ करते हो तो आसानी से ये चौदह से पंद्रह घंटे तक आपको निकाल के दे सकता है, टू बी ऑनेस्ट। और यहाँ पे देखो यार, अगर नॉर्मल बेसिक टास्क करते हो तो ईजिली वन ट्वेंटी हर्ट्ज में भी ये ट्वेल्व थर्टीन आवर्स निकाल के आपको दे देगा। और सबसे बढ़िया चीज इस पीसी का क्या है मालूम है, यहाँ पे देखो यार कुछ भी अगर आप लोग टास्क करते हो, चार्जर प्लग्ड इन है, जितना पावरफुल परफॉर्मेंस आपको तब देगा। बैटरी में अगर आप इसको यूज करते हो तो वहां पे भी आप लोग को लगभग 95% तक जो है ना सेम परफॉर्मेंस आपको ये दे देता है। तो ये चीज काफी इंटरेस्टिंग है और बहुत सारी बेंचमार्क है जो आगे आप लोग देखोगे, बट रियल लाइफ में सच में ये बहुत शानदार एक जो ना आर्म बेस्ड विंडोज में रिवॉल्यूशनरी एक जो ना अपडेट है जो कि फर्दर एकदम टॉप नॉच परफॉर्मेंस देने वाला है। और ये जस्ट स्टार्टिंग है, यहाँ से जो है ना ये बहुत ऊपर तक जाएगा विथ अपडेट्स, बहुत सारी चीज़ें फिक्स होने वाली है। तो ये मत समझना कि ये बेकार प्रोडक्ट है, बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट निकाला जो कि विंडोज़ के अंदर पॉसिबल ही नहीं था। अभी जो battery life है क्लेम कर रहा है ये तो शानदार आप लोग को परफॉर्मेंस दे रहा है। और हाँ, इंटेल सीरीज टू भी एक बढ़िया चॉइस हो सकता है, वो जब आएगा उसका भी टेस्टिंग करेंगे तो battery life पता चलता है कि इससे भी ज़्यादा हमें देखने को मिलता है, तो ये भी तो ऊपर होगा ना। तो कंपटीशन मार्केट में जितना लोग compete करेंगे तो वो बेटर से बेटर होते जाएगा and that's good for us. Okay, तो अभी बात करते हैं स्पीकर्स की, तो दो बॉटम फायरिंग स्पीकर मिलती है, साउंड बाय हार्मन कार्डन है और यहाँ पे डॉल्बी एटमोस का जो एप्लीकेशन है वो आप यूज करके ट्वीक वगैरह कर सकते हो। देखो यार डिसेंट है, मैं नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा बेजी है, आपको लाउड म्यूजिक मिल जाएगा, बट एक छोटे रूम के लिए ठीक है। अगर आप लोग को अच्छा एक्सपीरियंस करना है ब्लूटूथ स्पीकर यूज कर लेना। तो गाइस यहाँ पे मैंने बहुत सारे टेस्ट किया, दो अलग अलग टेस्ट कंडक्ट किया गया था दो सिनारियोज के अंदर। यहाँ पे रूम का टेम्परेचर लगभग 27 डिग्री के सेल्सियस के आसपास था और यहाँ पे चार्जर प्लग्ड इन मोड में था और ऑन बैटरी मोड, दोनों जगह पे टेस्ट किया गया था, ठीक है। तो फर्स्ट जो टेस्ट है वो गीकबेंच सिक्स का टेस्ट है। ये ऑन चार्ज में हमें जो है सिंगल कोर में टू फोर फाइव टू दिया और मल्टी कोर में वन फोर टू एट थ्री मिला, ओके। और यहाँ पे ऑन बैटरी बात करें, गीकबेंच सिक्स का सीपीयू स्कोर यहाँ पे सिंगल कोर टू थ्री सिक्स एट और मल्टी कोर में वन फोर थ्री सेवन सेवन। तो आपको जो ना उतना वास्ट डिफरेंस देखने को नहीं मिलता इन दोनों में, on charge and on battery. तो ये बहुत बढ़िया चीज है। और सेटिंग्स की बात करें तो सेटिंग्स देखो यार, परफॉर्मेंस मोड में सारे टेस्ट कंडक्ट किया गया था, ओके। नेक्स्ट यहाँ पे सिनेबेंच 2024 भी ट्राई किया गया था। ऑन बैटरी मल्टी कोर का स्कोर यहाँ पे 1012 पॉइंट मिला और सिंगल कोर 79 पॉइंट्स। और यहाँ पे ऑन चार्ज में यहाँ पे सिनेबेंच आर ट्वेंटी फोर का मल्टी कोर स्कोर 1019 पॉइंट और सिंगल कोर 107 पॉइंट। तो आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा आप लोगों को सिंगल कोर कम देखने को मिलता है अगर आप लोग यहाँ पे चार्जर प्लग्ड इन नहीं करते हो तो उस केस में तो उतना भी सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है। जैसे कि अलग अगर आप विंडोज़ लैपटॉप यूज़ करते हो तो वहाँ पे डायरेक्टली आपको 50-60% ड्रॉप देखने को मिलता था, बट यहाँ पे वैसा बिल्कुल नहीं है। अगर हम लोग ऑन बैटरी में सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री देखें तो यहाँ पे मल्टी कोर का स्कोर 10606 मिला and single core 1065 point and on charge Cinebench R twenty three के अंदर मल्टी कोर स्कोर 11,650 एंड यहाँ पे सिंगल कोर में 1122 पॉइंट। तो यहाँ पे भी थोड़ा बहुत आप लोग को डिफरेंस देखने को मिल रहा है on charge and without charge, ठीक है। तो गीकबेंच की अगर जीपीयू स्कोर की बात करें ऑन चार्ज में, ये हमें ओपनसीएल का स्कोर 20771 मिला एंड अगर मैं गीकबेंच की जीपीयू स्कोर ऑन बैटरी बात करूं तो यहाँ पे ओपनजीएल का स्कोर 20381 मिला। तो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो है ना तीन सौ चार सौ का डिफरेंस हमें देखने को मिलता है, ज़्यादा डिफरेंस बिल्कुल नहीं है। ये बहुत इंपेकेबल है कि जीपीयू का परफॉर्मेंस इतना बढ़िया दे रहा है ऑन बैटरी। नेक्स्ट यहाँ पे थ्री डी मार्क की तरफ से स्टील नोमेड लाइट भी यहाँ पे ट्राई किया, जहाँ पे ओवरऑल स्कोर 1931 मिला। देन स्टोरेज बेंच में यहाँ पे ओवरऑल स्कोर मिला 1930। उसके बाद यहाँ पे ब्लेंडर का टेस्ट भी किया गया था। ब्लेंडर की टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे कुछ ऐसा हमें रिजल्ट मिला जो कि मॉन्स्टर, जंक शॉप और क्लासरूम का यहाँ पे मिनट्स कितना लगा आप खुद जो है पॉज करके देख सकते हो, सैंपल प्लस मिनट्स आप पॉज करके सारा डिटेल देख सकते हो। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे क्रिस्टल डिस्क मार्क भी ट्राई किया, तो रीड राइट स्पीड आपको जो है कैसा मिलता है आप खुद एक बार पॉज करके देख सकते हो। तो दोस्तों ये कोपायलट पीसी और यहाँ पे एआई मॉडल्स आप जो है ना यहाँ पे हार्डवेयर एक्सेलरेशन के थ्रू आपको जो है फास्ट परफॉर्मेंस मिलेगा। यहाँ पे जो यूज होता है क्वालकॉम चिपसेट के अंदर वो है क्वालकॉम न्यूरल नेटवर्क, जिसको आप लोग जो है एआई इंजन बैकएंड भी आप कह सकते हो। और यहाँ पे फ्रेमवर्क जो यूज होता है वो ऑनिक्स यूज होता है। तो यहाँ पे सीपीयू के थ्रू भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो एआई टास्क कैसे परफॉर्म करता है। तो मैंने टेस्ट परफॉर्म किया, आप खुद देख लीजिए। यहाँ पे अगर सीपीयू से आप करते हो तो यहाँ पे सिंगल प्रिसीजन स्कोर जो है 2167 एंड जो हाफ प्रिसीजन स्कोर 1714 एंड जो क्वांटाइज स्कोर है वो 5465 आपको मिलता है। तो अगर सेम टास्क हम लोग एआई इंजन डायरेक्ट से करते हैं जो कि यहाँ पे क्यू एन एन है, जो क्वालकॉम न्यूरल नेटवर्क है, तो ये टास्क जो है फार फार बेटर आप लोग को यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे सिंगल प्रिसीजन स्कोर जो है double two zero eight, then यहाँ पे हाफ प्रिसीजन स्कोर 11,083 एंड जो क्वांटाइज स्कोर है वो 21657, जो कि एकदम आपको यहाँ पे 3 टाइम ज्यादा देखने को मिलता है। वहाँ पे 5000 समथिंग था, यहाँ पे 21,650 से भी ज्यादा आपको स्कोर मिलता है। तो एआई टास्क के लिए ये पीसी एकदम परफेक्ट आप लोगों को परफॉर्मेंस देगा। तो कैसे इस लैपटॉप के अगर गेमिंग टेस्ट की बात करें, मैंने बहुत सारे गेम्स टेस्ट किया है, बट यहाँ पे बहुत सारे गेम्स है जो अभी कंपैटिबल नहीं है, बट फर्दर जो है ना इसको इन फ्यूचर जो है बहुत सारा अपडेट मिलेगा और आर्म बेस्ड जो गेम्स है वो निकलने वाला है, तो वहाँ पे वो नेटिवली सपोर्ट करेगा। अभी जो जो सपोर्टेड गेम्स है वो यूज़ करता है माइक्रोसॉफ्ट की प्रिज्म ट्रांसलेशन लेयर, जिसके थ्रू जो है ना एक्स एटी सिक्स की गेम्स को यहाँ पे रन किया जाता है। जैसे कि यहाँ पे स्टीम की एप्लीकेशन हो गई वो रन होता है एंड उसके थ्रू जितने भी गेम्स है वो रन किया जाता है।
बट मल्टीप्लेयर गेम्स की बात करें जहाँ पे जो ना चीट इंजन वगैरह यूज़ होता है, वो आप खेल नहीं सकते अभी के सिनारियो के अकॉर्डिंग। बट लेटर ऑन अगर होता है तो वो मैं अपडेट कर दूंगा। बट मैंने जो गेम्स टेस्ट किया वो मैं बताता हूँ। रेड डेड रिडेम्पशन जो हाल ही में लॉन्च हुआ है वो मैंने ट्राई किया। रॉकस्टार की तरफ से जितने भी गेम्स है वो एक्चुअली यहाँ पे चल जाता है, तो ये चीज़ बढ़िया है। और यहाँ पे मैंने लो प्रीसेट के अंदर ट्राई किया था रेड डेड रिडेम्पशन को, two five six zero into six twenty का, सिक्सटीन ट्वेंटी का आप लोग को यहाँ पे प्रीसेट मिल रहा था। एवरेज हमें सिक्सटी से लेकर सिक्सटी फाइव एफ पी एस देखने को मिला। सीपीयू के temperature sixty three to sixty five degree Celsius के आसपास गया था and hundred percent G P U usage यहाँ पे हमें दिखाया। और तीस मिनट गेम के बाद ना यहाँ पे कुछ हुआ, पिक्सलेटेड हो गया था स्क्रीन, तो ये चीज़ ध्यान रखना, आपको थोड़ा पिक्सलेटेड डिस्प्ले देखने को कभी कभार मिल सकता है, रिस्टार्ट करना देन वो ठीक हो जाता है, ठीक है। तो ये मैंने एक दो बार ऑब्जर्व किया तो इसीलिए आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। नेक्स्ट मैंने गेम जो ट्राई किया वो है Witcher three. Reason to use it that कि इसके अंदर नेटिव सपोर्ट एक है कि आप लोग जो है ना यहाँ पे डीएलएसएस वगैरह तो इसके अंदर नहीं मिलता, बट यहाँ पे ऑटोमेटिक सुपर रिजोल्यूशन का सपोर्ट है जो कि सिलेक्टेड गेम्स के अंदर है, वो विचर के अंदर अवेलेबल था। तो मैंने उसको जो है ना पे करके जो है ना खरीद लिया, देन उसको प्ले किया। और यहाँ पे प्रीसेट रखा था लो one three six six into seven sixty eight resolution के अंदर प्ले किया, जहाँ पे एफ पी एस में फिफ्टी, फिफ्टी फाइव एफ पी एस मिल रहा था और सी पी यू लगभग सेवेंटी से लेकर सेवेंटी थ्री डिग्री भी टच किया था, ठीक है। और यहाँ पे G P U usage hundred percent use हो रहा था और यहाँ पे ऑटोमेटिक सुपर रिजोल्यूशन काम कर रहा था कि नहीं I don't know, but यहाँ पे कुछ ऐसा हमें जो ना गेम प्ले देखने को मिला। और हाँ, जब आप गेम को स्टार्ट करोगे तो यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा देगा कि automatic super resolution is enabled, उसको आप टॉगल ऑन कर सकते हो आपकी विंडोज के सेटिंग्स के अंदर। नेक्स्ट गेम जो ट्राई किया वो है कंट्रोल, जो कि सेम रिजोल्यूशन था one three six six into seven six eight, जो कि लो प्रीसेट के अंदर था। एफ पी एस यहाँ पर twenty five to twenty six F P S मिला और C P U sixty seven to seventy degree Celsius के आसपास गया और जीपीयू नाइनटी नाइन परसेंट तक यहाँ पे यूज हो रहा था। उसके बाद मैंने जी टी ए फाइव भी ट्राई किया, यहाँ पे जो नेटिव रिजोल्यूशन था two double eight zero into one six two zero जो सेट था वेरी हाई प्लस हाई के अंदर, वहां पे F P S forty five to fifty F P S मिल रहा था। और यहाँ पर मुझे जो लैग फील हुआ, थोड़ा फ्रेम आगे जाता है लैग होता है, देन आगे जाता है लैग होता है, तो ये चीज़ मैंने देखा। देन मैंने इस रिजोल्यूशन को जो है two five six zero into fourteen forty कर दिया, हाई प्रीसेट किया, वेरी हाई से थोड़ा नीचे रखा। देन जो है मुझे एफ पी एस फिफ्टी थ्री से लेकर फिफ्टी फाइव मिल रहा था। कभी कभार जो है ना वॉकिंग सीन के अंदर सिक्सटी एफ पी एस भी हमें देखने को मिल रहा था। और यहाँ पे जीपीयू का यूसेज एट्टी एट से लेकर नाइंटी डिग्री के आसपास था और सीपीयू का टेम्परेचर यहाँ पे सिक्सटी फोर डिग्री सेल्सियस के आसपास था। और अभी जो है ना नेक्स्ट मैंने जब हाई कर दिया तो यहाँ पे मुझे कोई भी लैग स्टटर वगैरह नहीं लगा, बहुत ही बढ़िया तरीके से गेम प्ले चल रहा था। तो ये चीज़ बढ़िया है। अगर आपको गेम खेलना है तो थोड़ा प्रीसेट वगैरह को ट्वीक करो, हाई में डालो और रिजोल्यूशन थोड़ा घटा के देखो, देन आपको जो है बढ़िया यहाँ पे परफॉर्मेंस दे देता है। बस ये रहा गेमिंग टेस्ट। अभी बात करते हैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर सपोर्ट की। तो देखो यार यहाँ पे मैंने जो है ना प्रीमियर प्रो ट्राई करने की कोशिश की। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे प्रीमियर प्रो इंस्टॉल नहीं हुआ, मैं नेटिवली प्रीमियर प्रो यूज करता हूँ। देन मैंने फिल्मोरा ट्राई किया, हाँ फिल्मोरा इंस्टॉल हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं है।
यहाँ पे 4K जो नॉर्मल फाइल होता है वो ट्राई किया, वो चल गया। कोई भी ईजिली आप स्क्रबिंग करना चाहते हो तो कर सकते हो। और यहाँ पे रेंडर टाइम भी काफ़ी एफिशिएंट लगता है, ठीक है, वो चीज़ है। मैं डाविंची रिजॉल्व यूज़ नहीं करता हूँ, वो अगर यूज़ करते हो तो उसका रिव्यू आप अलग से देख सकते हो। और यहाँ पे अगर नेटिव बात करें फोटोशॉप की, तो फोटोशॉप में कुछ भी कर लो यार, फोटोशॉप सपोर्ट करता है। यहाँ पे फोटोशॉप 2025 मैंने ट्राई किया, कोई भी आप लोग को ऑपरेशन यहाँ पे करनी है आप आसानी से कर सकते हो, चाहे वो थ्री डी का काम हो टू डी का काम हो, हंड्रेड परसेंट यूसेज आप यहाँ पे कर पाओगे फ्लॉलेसली, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर कोडिंग की बात करते हैं तो देखो यहाँ पे कोडिंग वगैरह भी आसानी से कर सकते हो। कुछ कुछ सॉफ्टवेयर जो नेटिवली अभी सपोर्ट नहीं करता आर्म बेस्ड विंडोज़ की मशीन को, तो इन फ्यूचर वो जो है आप आसानी से यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एंड्रॉयड स्टूडियो की बात करें वो एमुलेशन के थ्रू आसानी से चल जाता है, तो उस पर भी आप लोग को दिक्कत नहीं आएगा। वेब डेव करते हो तो वो भी आप लोग यहाँ पे कर पाओगे। अगर आप लोग यहाँ पे बात करते हैं ट्रेडिंग की, तो ट्रेडिंग भी यहाँ पे आप लोग कर सकते हो, नो इश्यूज इन दैट। और यहाँ पे ट्रेडिंग करना क्या, वहाँ पे तो ब्राउजर का ही यूज़ होता है ना, तो ब्राउजर आप आसानी से यूज़ कर सकते हो। अगर मैं म्यूजिक प्रोडक्शन की बात करूँ तो हाँ, यहाँ पे म्यूजिक प्रोडक्शन के एप्लीकेशन भी सपोर्ट करता है, तो अगर यूज़ करना है वो भी आप लोग कर सकते हो। और अगर बात करते हैं यहाँ पे ब्लेंडर वगैरह की, तो देखो यार हाँ ब्लेंडर वगैरह चल जाता है, बट ये नेटिवली उतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है कि जो है ना ब्लेंडर के हाई रिजोल्यूशन जो आर्किटेक्चर डिज़ाइन वगैरह आप करते हो तो वो कर दे। बेसिक लेवल की अगर आप लोगों को थ्री डी डिज़ाइन सीखनी है, बेसिक बिगिनर स्टेज में हो, तो हाँ ये लैपटॉप आप यूज़ कर सकते हो। तो गाइस फाइनल वर्डिक्ट की बात करें तो देखो यार ये वाला लैपटॉप जो है आर्म बेस्ड लैपटॉप है। और अगर कंपैटिबिलिटी की बात करें, हाँ यार यहाँ पे इश्यूज तो है कंपैटिबिलिटी रिलेटेड, तो वो जो है ना फर्दर अपडेट्स में ठीक कर दिया जाएगा। और बहुत सारे सॉफ्टवेयर डेवलपर्स है जो इसके आर्म बेस्ड विंडोज लैपटॉप के लिए जो ना बहुत सॉफ्टवेयर रिलीज करेंगे जो कि नेटिवली सपोर्ट करेगा आर्म बेस्ड laptops को, तो आपके लिए बहुत बढ़िया होगा। और यही फ्यूचर है, तो कुछ सालों बाद जो है ऐसा ही लैपटॉप आपको देखने को मिलेगा ऑन मार्केट, जो कि ह्यूज battery life के साथ आप लोग को मिल जाता है। तो अगर बात करें इसकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की या फिर परफॉर्मेंस की, तो देखो फर्स्ट चीज़ बिल्ड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट लगा मुझे, बहुत ही बढ़िया बिल्ड क्वालिटी है, कोई भी फ्लॉ नहीं है, काफ़ी लाइट वेट है, आप इजीली इसको कैरी कर सकते हो, कहीं पे ले जा सकते हो। बैकलिट कीबोर्ड इसके अंदर है, डिस्प्ले काफ़ी इंटरेस्टिंग है। सबसे बढ़िया चीज़ है इसकी बैटरी और परफॉर्मेंस। बैटरी देखो थर्टीन आवर्स तक की आप लोगों को battery life on an average देखने को मिल जाता है। अलॉन्ग विद डिस्प्ले, क्या ही बढ़िया डिस्प्ले है इसकी। और चाहे आप लोग यहाँ पे कंटेंट वॉच करते हो या फिर आप अगर आप लोग कुछ भी यहाँ पे कोडिंग भी करना चाहो, डिस्प्ले आपको निराश बिल्कुल नहीं करेगा। और यहाँ पे एच डी आर सपोर्ट है डिस्प्ले के अंदर, तो आप लोग को टॉप नॉच क्वालिटी ये देने वाला है। तो इसको मैं कंडक्ट करता हूं कि अगर आपका डे टू डे टास्क है, आप ऑन द गो काम करना चाहते हो, ऑन द गो आप लोग को पावरफुल मशीन चाहिए, battery life अमेजिंग चाहिए, जैसे कि आप कहीं जर्नी पे हो, आपको जो एडिटिंग वगैरह करना, तो आप कौन सा मशीन यूज़ करोगे, ये मशीन यूज़ करते हो तो आपको जो ना एकदम मैक लेवल का परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। और जो है फास्टर परफॉर्मेंस के साथ साथ जो है battery life अमेजिंग है और रॉ परफॉर्मेंस ऑन बैटरी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो ओवरऑल ये कंडक्ट करता हूँ कि ये लैपटॉप हंड्रेड परसेंट कंसिडर कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, वहां पे इसका जो है ना बेस्ट बाय लिंक मिलेगा, वहां से जाके आप कंसीडर कर सकते हो। तो इस वीडियो को इधर एंड करते हैं। कुछ भी क्वेश्चन है regarding this laptop, you can directly कमेंट डाउन बिलो, और कुछ भी क्वेश्चन है एनीथिंग अबाउट laptops वो भी आप मुझसे पूछ सकते हो, उसका भी आंसर आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो को इधर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.